हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि jal jivan mission के अंतर्गत जितने भी तेरह तकनीक कर्मी की नियुक्ति हुई है उसमें से कौन-कौन कार्मिक ऐसे हैं जिनको सैलरी मिल रहा है तथा उनमें से कौन से ऐसे कार्मिक हैं जो काम करने के बाद भी अभी भी उनको सैलरी नहीं दिया जा रहा है और क्या तेरह पदों में से क्या सभी को सैलरी मिलेगी। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आपको सभी इन्फॉर्मेशन मिल सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो तेरह तकनीक कार्मिक है उनमें से कौन से जो पद है उसको सैलरी दिया जा रहा है। मैं आपको बता दूं तो जो इसमें से Pump Operater हैं, जो भी लोग Pump Operater के पद पे नियुक्त हुए हैं, यानी कि जो पानी के टंकी का निर्माण हुआ है वहां पे पानी का पूरा संचालन उन्हें हैंडओवर किया गया है, तो उन्हीं Pump Operater को सैलरी दिया जा रहा है। और मैं आपको बता दूं तो कई जगह पे ऐसे Pump Operator हैं जो काम तो कर रहे हैं निरंतर, उनकी जो जॉब है वो भी चल रही है, लेकिन उनकी जो सैलरी है वो नहीं मिल रही है। तो इसमें जो है जो भी ठेकेदार पे जो भी लोगों को रखा गया है उनकी तो कोई गलती नहीं है, इनमें जो Pump Operator लोग हैं उन्हीं की गलती है। तो मैं आपको बता देता हूँ क्या आपको करना होगा। तो आपको सबसे पहले क्या कर लेना है कि जो आपका अटेंडेंस सीट बनती है, जैसे आप जैसे भी जहाँ पे काम करने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे आपका अटेंडेंस लगना ज़रूरी होता है, तभी आप जो है वो वेरीफाई करा सकते हैं कि हाँ मैंने जो जॉब है वो किया हुआ है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले एक प्रकार जो रजिस्टर होता है वो रजिस्टर आपको खरीद लेना है और जैसे ही आप पानी चालू करने जाते हैं तो वहाँ पे अपना नाम लिख के और आगे अपना जो प्रेजेंट है वो आपको वहाँ पे लगा देना है। उसके बाद सिग्नेचर साइड में कर देना है। उसके बाद कितने बजे आप टंकी को चालू कर रहे हैं वो भी वहाँ पे मेंशन कर देना है। और जैसे ही आपका एक महीना पूरा हो जाए तो आपके जो टंकी है वहाँ पे कोई ना कोई कर्मचारी अधिकारी तो जरूर आते ही होंगे निरीक्षण के लिए। तो बस आपको क्या करना है, उनसे एक महीने का जो भी आपका अटेंडेंस है सत्यापन करा लेना। उसके बाद जब आप ये जो अटेंडेंस सीट है वो दिखाएंगे तो आपको भी सैलरी जो है वो दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि जो तेरह तकनीक कार्मिक हैं उनमें से कौन से पद को अभी सैलरी नहीं मिल रहा है। तो ऐसा कोई अभी चीज डिफाइन नहीं किया गया है कि हाँ इनको सैलरी नहीं दिया जा रहा है, क्योंकि कई जगहों पे पता चला है कि Pump Operator के साथ जितने भी अलग जो तकनीक कार्मिक हैं जैसे मोटर मैकेनिक, फीटर्स, प्लम्बर्स, उनमें से कुछ लोगों को सैलरी मिल रहा है, लेकिन अभी तक कुछ लोग ऐसे हैं जिनको सैलरी नहीं मिल रहा है। तो मैं आपको बता दूं तो अगर आपकी नियुक्ति किसी अन्य पद पे हुई है जैसे motor mechanic, plumber, fitter, electrician, तो आपको क्या करना है, वहाँ पे जो जॉब है, जो भी Pump Operator लोग अगर वहाँ पे हैं तो वो जहाँ से भी उनका जो अटेंडेंस वो सीट लेके जहाँ पे जाते हैं अपने सैलरी के लिए, वहाँ पे भी उनके साथ आपको थोड़ा सा क्या कर लेना है, इंट्रोडक्शन देकर अपना जो भी परिचय है वो बना लेना है। उसके बाद उनके साथ वहाँ पे जाना है और बताना है कि सर हम भी इसमें जुड़े हुए हैं और काम कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है अगर आपका भी वहाँ रजिस्टर पर अगर मेंटेन होता है तो आपको भी सैलरी दी जाएगी। लेकिन फिर भी अगर आपको सैलरी नहीं दिया जा रहा है, आपको काम पे नहीं रखा जा रहा है, तो थोड़ा सा पेशेंस रखना है। जैसे ही काम आगे बढ़ता जाएगा, जैसे ही ये जॉब पुरानी होती जाएगी तो आपको भी इसमें ज्वाइन कर लिया जाएगा और आपका भी जो प्रॉपर रूप से जो सैलरी है वो बनने लगा। चाहे आप मोटर मैकेनिक हो या फिर इलेक्ट्रीशियन हो, प्लम्बर हो, फिटर हो या अन्य कार्मिक हो, तो आपको भी सैलरी जरूर दिया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये जानकारी पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे ऐसे अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। और फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत होती है, कोई परेशानी आती हो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं उस पर प्रॉपर एक वीडियो बनाऊंगा या फिर आपके प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है वो जरूर बताऊंगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार।